मेरे प्यारे देश्वासियों, त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्चिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासी, जनित वियोग बिबत्ति समनासी, अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही, सब अयोध्यवासी, समगर देश्वासी, हर्ससे भर गए, लंबे वियोग से, लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी, उसका अंत हो गया, उस कालखन में तो, वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था, तब भी इतना सही था, इस यूग में तो, अयोध्याव और देश्वासीों ने, सेंकडो वर्षों का दियोग सहा है, हमारी कई कई पीडियों ने, दियोग सहा है, भारत के तो संविधान में, उसकी पहली प्रती में, भगवान राम बिराजमान है, संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी, दसकों तक, प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर, कानूनी लड़ाई चली, मैं आभायर वेक्त करूँगा, भारत की न्याय पालिका का, जिसने न्याय की लाज रख ली, न्याय के परियाय, प्रभुराम का मंदिर भी, न्याय बद्ध तरीके से ही बना, साथियों, आज गाउं गाउं में, एक सार्थ किर्टन संकिर्टन हो रहे है, आज मंदिरों में उत्सव हो रहे है, स्वच्छता अभ्यान कलाए जा रहे है, पुरा देश आज दिपावली मना रहा है, आज शाम घर घर, राम जोती प्रजवलित करने की तैयारी है, कल मैस्री राम के आशिरवाद से, दनोश कोडी में, राम सेतु के आरंब बिंदू, अरिचल मुनाई पर था, जिस गड़ी प्रभु राम समुद्र पार करने निकले थे, वो एक पल था, जिसने काल चक्र को बदला था, उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम्म प्रयास था, वहाँ पर मैंने पुश्प बंदना की, वहाँ मेरे भीतर एक विस्वास जगा, की जैसे उस समय काल चक्र बदला था, उसी तरह, अब काल चक्र फिर बदलेगा, और सुब दिशाने बढ़ेगा, अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुस्थान के दौरान, मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया, जहां प्रभु राम के चरण पड़े थे, चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो, केरला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो, आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो, स्री रंगम में रंगनाथ स्वामी मंदीर हो, रामेश्वरम में स्री रामनाथ स्वामी मंदीर हो, या फिर धनुष कोड़ी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला, सांगर से सर्यू तक हर जगर राम और नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है, प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कन कन से जुड़े हुए है, राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है, हम बारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे, तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा, इससे उत्कुस्ट, इससे अधीक, देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है, मेरे प्यारे देश वासियों, मुझे देश के कोने कोने में, अलग अलग भाशाओं में, रामायन सुनने का अउसर मिला है, लेकिन विशेष कर, पिछले ग्यारा दिनों में, रामायन अलग अलग भाशाओं में, अलग राज्यों से, मुझे विशेष रुप से सुनने का मौका मिला। एलग ठामायन से स hone volume से खिए रुप से समझ तो में,